सारख और स्टीव के बीच में बहुत प्रेख था। उनके विवाह को दस वर्ष हो चुके थे, परंतु उनकी कोई भी सनतान नहीं थी। उनके विवाह के ग्यारवे वर्ष में, उनके मित्रों और परिवार वालों ने उनके कान भनने शुरू कर दिये कि उनको तलाग ले लेना चाहिए। वो सबकी बातें सुथे थे, परंतो उनके मन में तलाग कोई भी विचार नहीं था। उनके प्रेम का बंधन अटूट था। कुछ महिने के बाद, एक दिन जब स्टीव अपने काम से घर वापी सा रहा था, उसने देखा कि उसकी पत्नी सारा एक पुरुष के साथ घर की तरफ चलिया रही थी। उस पुरुष ते अपनी बाहा सारा के कंड़े पर रखी हुई थी। वो दोलों बहुत ही खुश लग ले थी। उस अफ़ते स्टीव ने बहुत बार उस पुरुष को अपनी पत्नी के साथ देखा। एक दिन उसने देखा कि सारा उस व्यक्ती की कार से नीचे उतर रही थी। उस व्यक्ती ने जाने से पहले सारा के गाल को चुपा। स्टीव को बहुत क्रोध आया पर तो उसने अपनी पत्नी से कुछ भी नहीं का। एक दिन स्टीव जब काम से वापिस आ रहा था तो बहुत ही ठका हुआ था। वो घर में आकर एक गलास पानी पीने ही वाला था कि उसके फोन की घर्टी बढ़ी उसने फोन उठाया तो एक व्यक्ती की आवाज रही हेलो डियर मैं शाम को तुमको मिलने तुम्हारे घर आओंगा। स्टीव ने फोन रख दिया। उस पुरुष की आवाज ने स्टीव को विचलित कर दिया। उसको पूरा विश्वाश था कि वो वही पुरुष था जिसके साथ उसने अपनी पत्नी को कई बार देखा था। स्टीव पूरा दिन चिंतित रहा कि क्या उसकी पत्नी ने दूसरा पुरुष छान लिया था उसका घर में मन नहीं लगना था स्टीव के हाथ से पानी का ग्लास नीचे गिर कर तुट गया उसकी पत्नी दौर कर उसके कमरे में आई और पूछा कि क्या हुआ इस्टीव ने क्रोध में सारा को धक्का दे दिया वो नीचे गिर पड़ी अचानक इस्टीव ने दिखा कि सारा तूटे हुए काँच के टुकड़ों पर गिर थी एक टुकड़ा काँच उसके गले में गुज़ गया था वो निच्टर जमीन पर पड़ी थी उसने सारा को धिलाने की कोशिश की परंतु वो बेहोश हो चुकी थी सारा के हाथ में एक लिफाफा था उस लिफाफे में एक चिथी थी उसने तुरंट चिथी खोल कर पढ़नी चुरू कर दो मेरे प्यारे स्कीम मैं नहीं बता सकती कि ये लिखते हुए मैं कैसा मैसूस कर रही है एक हथे से मैं प्रती दिन डॉक्टर से मिल रही तुमको बताने से पहले मैं आश्चर सोना चाहती थी कि मैं गर्भवती डॉक्टर ने ये पुष्टी कर दी है कि मैं जुड़वा बच्चों को जनम देने जा रही है डॉक्टर ने कहा है कि मैं तीन महिने बाद अपने बच्चों को जनम दोंगी तुमको ये जानकर अश्चर होगा कि वो डॉक्टर बहुत समय पहले मुझसे बिचड़ गया मेरा भाई है मैं उसको बहुत वर्च तक नहीं मिली थी मेरा भाई जो आप डॉक्टर है रोज मुझसे मिलता है और हर तरह से मेरी देखरेक करता है उसके कहा है कि वो मेरी और हमारे बच्चों की पूरी देखरेक करे वो आज रात हमारे घर रात का खाना खाने को आ रहा है आपने हमेशा मेरा साथ दिया आपको दिल से धन्यवाद तुमारी पतनी साथ चिठी इस टीव के हाथ से गिल गए और वो फूट फूट कर रोने लगा तभी दर्वाजे पर दस्तक हुई इस्टीव ने दर्वाजा खोला दर्वाजे पर वही वेक्ती था जिसको उसने सारा के साथ बहुत बाइट देखा था उस वेक्ती ने कहा हेलो स्टीव मैं माइकल हूँ सारा का भाई अचानक माइकल ने अपनी बहन को जमीन पर पढ़ा हुआ देखा उसके गले से बहुत साफोन निकल जबादा माइकल तुरंट उसको उठाकर अपनी कार तक ले गया और हस्पताल की तरफ चल लिया सारा कौमा में थी उसने अपने जुड़वा बच्चे को दिया तीन दिन बाद जब सारा को होशाय उसकी आँखों में शुर लिता थी स्टीव की आँखों से आशु थे और वो ये कपरादी की तरफ सारा के बिस्तर के पास सर जुकाए ख़़गा था मित्रों को खोल कर पूछ लेना चाहिए हर विकती जीवन में गलतियों करता है परन्तु हम इन गलतियों को जरा सी सावधानी से टाल सकते हैं कभी भी कोई निर्णे जल्दी में मत लिजिए नहीं तो आपको पश्ताना ही मोगा आपको देखी बात पर भी ये किल्मत की है जब तक आप सक्त की पुष्टी न कर ले सुनने के लिए बहुत बहुत धन्याँ